भारत माता की है भारत माता की है भारत माता की है हम सबने सुना है हम सबने सुना है जहां दूद दही का खाना वैसा है अपना हर्याना हर्याना के लोगों ने फिर कमाल कर दिया है और कमल कमल कर दिया है साथ्यों आज नवरात्री का छट्था दीन है मा काच्यायनी की आराधना का दीन है मा काच्यायनी शेर पर विराजमान होकर हाथ में कमल को धारण किये हुए है हम सभी को आशिरवाद दे रही है ऐसे पावन दिन हर्याना में तीसरी बार लगातार कमल खिला है गीता की धर्थी पर सत्य की जीत हुई है गीता की धर्थी पर विकास की जीत हुई है गीता की धर्ती पर सुशासन की जीत हुई है हर जाती हर वर्क के लोगों ने हमें बोर दिया है साथियों जम्मु कश्बीर में दसकों के इंतजार के बाद आखिरकार शांती पुर्वक चुना हुई है कि वोटों की गिंती हुई है नतीजे आये यह भारत के संविधान की जीत है भारत के लोगतंत्र की जीत है जम्मु कश्बीर के लोगों ने नेशनल कानफरंस उनके गड़ बंदन को ज़्यादा सीते दी है मैं उन्हें भी शुप कामराय देता हूं वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मु कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें वोट सेर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बन करके उबरी है मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर में जीत हासिन करने वाले सभी उमिद्वारों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूं मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर की जनता को भी बहुत बहुत बधाई देता हूं मैं सभी भाजपा कायर करताओं को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूं हरियाना की जीत कायर करताओं के अथाद परिशम का परणाम है हरियाना की जीत नद्याजी और हरियाना की टीम के प्रयासों की जीत है हरियाना की जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुख्य मंत्री जी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हरियाना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हरियाना की जन्ता ने नया इतिहास रच दिया है शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी हरियाना का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्जों ने इस राज्य का नेत्रूत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्य के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा हिंदुस्तान जानता है एक जमाना था हरियाना के इन दिग्ज नेताओं का नाम पुरे देश में चर्चा में रहता था हरियाना में अब तक तेरा चुना हुए तेरा तेरा चुनावों में से दस चुनावों में हर्याना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हर्याना के लोगों ने जो किया है वो अभूत पुर्वा है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कारेकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कारेकाल पूरा करने वाली किसी सरकार को हर्याना में फिर से मोका मिला हो यह भारतिये जनता पार्टी को कि तीसरी बार मोका मिला है यहां के लोगों ने शुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढ़ाई बलकि कि हमें सीटे भी जाजा दी है और वोट शेर भी जाजा दिया है कि ऐसा लगता है हर्याणा के लोगा ने छप पर फाड़ कर वोट दिया है कि इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी कि साथ्यों कि भाजपा कि दुनिया का सिरफ कि सबसे बड़ा दल ही नहीं है कि भाजपा कि सबसे ज़्यादा दिलों में भी बसी हुई है हर्याणा में जनता ने विकास के मुद्दे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेश के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्द प्रदेश की जनता दो दसक से भी जादा समय से वहां अपना आशिरवाद बनाए हुए अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज ठापित करने वाली भाजपा एंडिये की सरकार को लोग बार बार मौका दे रहे हैं असम त्रिपूरा और उत्राखन में लगातार डोट्टम से भाजपा की सरकार है जहां जहां भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार कब कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है जो सरकार में थे कितने साल पहले वो दुबारा आये थे करीब 13 साल पहले 2011 में असम में उनकी सरकार लोटी दिबा की एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकंटम नहीं दिया है आपको जानकर के हैरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राच्य है जहां कॉंग्रेस कभी 60 साल पहले वहां थी कहीं पर 50 साल पहले थी कहीं पर 40 साल पहले थी पचाथ पचाथ साल से वह सत्ता में आई ही नहीं है एक बार लोगों ने निका दिया कॉंग्रेस को गुसने नहीं दिया देश के जादातर राज्य के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बॉर्ड लगा दिया है पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको वोड़ देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है कि उसका दिब्बा गोल हो चुका है कि साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानती है कि सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाओं पर लगाने से नहीं ही चक्ती आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई है जो लोग चांदी नहीं सोने का चब्बच मुँ में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइव स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है यह कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पिछडों पर सबसे ज्यादा अत्याचार किया यह कॉंग्रेस है जिसने उन्हें इतने दसकों तक रोटी पानी मकान से बंचित रखा यह वो लोग हैं जो सौ साल बाद भी कि सत्ता मिलने पर कभी किसी दलीत पिछडे आदिवासी को प्रधान मत्री नहीं बनने देंगे सच्चा यह है कि कॉंग्रेस का परिवार दलीतों पिछडों आदिवासियों इनसे नफ्रस करता है उनसे चीरता है इसलिए आज जब दलीत पिछडे आदिवासी सीर सस्थान पर जा रहे हैं तो इनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते हैं हर्याना भी इन्होंने दलीतों को ओबिसी को भागी डारी देने से साफ इंकार कर दिया था उन्होंने दलीतों और पिछडों को भी अप्मानित किया कॉंग्रेस के शाही परिवार ने तो दंके की चोट पर कहा कि वो आरक्षन खत्म कर देंगे दलीतों और पिछडों को आरक्षन चीन कर कॉंग्रेस अपने वोट बैंक में देना चाहती थी हर्याने भी हर्याने भी वो यही करने जा रही थी साथियों कॉंग्रेस भारत के समाज को कमजोर करके भारत में अराजकता फैला कर देश को कमजोर करना चाहती है इसलिए वो अलग अलग वर्गों को भड़का ही रहे हैं लगातार आग लगाने की कोशिज कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हर्याणा के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओविसी साथियों को भड़काने की कितनी ही कोशिज हुई क्या क्या प्रपेस्ट नहीं किये गए लेकिन इस समाज में भी इस सडियंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नौजवानों को बढ़काया इस साजिस को भी हर्याना के नौजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याना ने कॉंग्रेस को दो टूग संदेश दे दिया है यह देश विरोधी पॉलिटिस नहीं चलेगी हर्याना की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुड़ होकर वोड दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोड दिया देश भक्तों को माटने की साजिस को हर्याना ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के विरूत बाती बाती के सडियंत्र चल रहे हैं भारत के लोगतंत्र को भारत के अर्थतंत्र को भारत के सामाजिक ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतर राष्टिय साजी से हो रही है आज मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ मेरे प्यारे देश्वास्यों से कह रहा हूं कि कॉंग्रेट जैसी राष्टिय पार्टी अंके चट्टे बट्टे इस खेले में खेमे में शामील है इस खेले में शामील है देश्वक्त हर्याना ने आज ऐसी हर साजीस को भी मुहत्तोर जवाब दिया भारत और हर भारतिय को संकल्प लेना है कि हम ऐसी किसी साजीस को सफल नहीं होने देंगे भारत विकास के राष्टे से नहीं बठकेगा साथियों आज के चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट किये है कॉंग्रेस आज पुरी तरह परजीवी पार्टी बन गई है यहां हर्यारा में कॉंग्रेस परजीवी बन कर किसी के साथ नहीं थी अकेली थी तो उसे करारी हार मिली जम्मू कश्मीर में उसकी सहयोगी पार्टी दर के मारे पहले से कहीं कह रही थी कि कॉंग्रेस की वज़से उसे नुक्षान हो रहा है और आज के नतीजों में भी वही दिखा है आपको याद होगा लोग सभा चुनाव के नतीजों ने भी हमने यही देखा था लोग सभा में कॉंग्रेस जितनी सीटे जीती उनमें आदिसी जादा सीटे वह अपने सहयोगों की बज़से जीती है इसके अलावा जहां सहयोग्यों ने कॉंग्रेस पर भरोसा किया वहां उन सहयोग्यों की ही नईयाद डूब गई कई राज्यों में कॉंग्रेस के खराब प्रदर्शन का खामिया जा उसकी सहयोगी पार्टियों को उठाना पड़ा कॉंग्रेस ऐसी परजीवी पार्टियों है जो अपने सहयोग्यों को ही निगल जाती है साथियों कॉंग्रेस एक ऐसा देश बनाना चाहती है जहां लोग अपनी ही विरासत से नफसर्द करते हो नफ्रत करते हो अपनी राष्ट्रिय संस्ताव पर संका करते हो जिस जिस पर देश वासी गर्व करते हैं कॉंग्रेस वुद हर चीज की छबी को दुबिल करना चाहती है देश का चुनाव आयो हो देश की सेना हो हमारी पुलीस हो देश की न्याय पाली का हो कॉंग्रेस हर संस्ता पर दाग लगाना चाहती है आपको याद होगा लोग सभाज चुनाव का परणाम आने के पहले इन्होंने किस तरह का कोहरम मचाया था चुनाव के दोरान भी ये लोग इनकोई सहयोगी दल इनके अर्मन नक्सल साथी कितनी बार कौड गए सुप्रिम कौड तक गए और किस लिए ताकि ये लोग चुनाव आयो की सम्वेधानी निस्पक्ता पर बट्टा लगा सके आज भी उन्होंने ऐसा ही काम किया आज भी कॉंग्रेस ने देश की जनता को गुम्रा करने की कोशिश की है कॉंग्रेस हर बार यही कोशिश करती है कि हमारी संस्ताओं की निस्पक्ता पर सवाल उठाए उसकी प्रतिश्चा पर आगात करे कॉंग्रेस की यही आदत रही कॉंग्रेस बड़ी बेशर्मी से ऐसी कर्तूतें करती आ रही कि साथियों जम्मु कश्पी पर इस बार हुआ चुनाओ कई माईनों में त्यासिक रहा है वहां भारत का संविधान पूरी तरह से लागू होने के बाद यह पहला चुनाओ था आजादी के साथ दसक बाद भी अनेक लोगों को वोट डालने का हक नहीं था उन्होंने भी पहली बार इस चुनाओ में अपना वोट डाला है कुछ लोग कहते थे कि आर्टीकल 370 हटा तो कश्मीर जल जाएगा लेकिन कश्मीर जला नहीं कश्मीर और खुबसूरती से खिला है खिल खिलाया है जिस तरह लोगों ने बाहर आकर रिकॉर्ड नम्मर में बोट डाले वहर हिंदुस्तानी के दिल को खुश करने वाला है हमारा जम्मु कश्मीर कर्फियो और अलगाववाद के कालखन से बाहर निकल रहा है 1947 के बाद पहली बार हमारी सरकार ने जम्मु कश्मीर में बीडी सी के चुनाव कराए आज पहली बार प्रशाशन के हर स्तर पर फिर चाहे वो विदायक हो बीडी सी हो डीडी सी हो हर स्तर पर अब जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिदी काम करेंगे हमने जम्मु कश्मीर में संविदान की स्पिरिट और उसकी मर्यादा की पुनाप्रतिश्ठा की है बाबा साब अंबेर करको इससे बड़ी स्तर धांजली क्या होगी साथियो मैंने विख्षित भारत के लिए चार संभों की चर्चा बार बार उस चर्चा को आपके सामने रखा है ये चार संभ किसान युवा महलाएं और गरीब जम्मु कश्वीर हो या हर्याना हम विकास को इनी चार धारों के चार संभों के बल्बुते पर देश को विख्षित भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है इनको ससक्त करना ही भाजपा की प्रात्विक्ता है हर्याना के गरीब तो पिछले दस साल से डबल इंजीर की सरकार का काम देख रहे हैं मुप्त इलाज की सुविधा से लेकर नल से जल और पक्के घर तक हर्याना के गरीब परिवारों को अनेक सुविधाएं मिली है अब हर्याना की भाजपा सरकार गरीब कल्यार के काम को और अधिक गती देगी साथियों हर्याना तो क्रिशी के मामले में देश के अग्रणी राज्यों में शामीर है हर्याना की इस ताकत को भाजपा और मजबूती देने वाली है हमारा लक्ष एड़नम साफ है भाजपा सरकार हर्याना के किसानों की उपज को दुनिया के बाजारों तक पहुंचाना चाहती है बाजरा जैसा यहां का मोटा राज श्री अन्न के रूप में दुनिया भर के डाइनिंग टेबल पर पहुंचे यह हमारी प्रतिवध्धता है हर्याना खाने के तेल में आत्मन निर्भरता के मिशन को भी शक्ति देने वाला है इससे हर्याना के तिलहन किसानों को भी ज़्यादा लाब होगा साथ यह हर्याना के युवाओं ने दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है चाहे माने सर में मैंडिफेक्टरिंग सेक्टर हो गुरुग्रान के स्टार्ट अप्स हो या फिर खेल की दुनिया हर्याना के छोरा छोरी खुब दुम मचा रहे है भाजपा सरकार इन सभी छेत्रों में और अधिक निवेश को बढ़ावा देने वाली है आने वाले समय में भारत दुनिया में खेलों की एक महाशक्ती बनने जा रहा है और इसमें हर्याना के नौजवानों के भूमी का बहुत बढ़ी रहना वाली है इसलिए हर्याना में स्पोर्ट ये इंफ्रास्रेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक आधुनिक रोड में भाजपा ने रखा है साथियों जब महिलाओं की बात आती है तो विमेन लेट डेवलप्मेंट आज देश का मिजाज बनता जा रहा है हमारी माताओं बेहनों बेटियों के ससक्तिकरान से जुड़े हर पहलू पर भाजपा फोकस कर रही है हर्याना वो राज्य है जिसने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के रुपे देश को नेत्रुत्त दिया है अब हर्याना में हजारों लगपती दिदी और ड्रोन दिदी बनाने वाले है लाडो लक्ष्मी योजना से भी हर्याना की बेहनों को मुक्त बहुत लाप होने वाला है जब माताए बेहने आर्थिक रुप से समर्द होगी समर्थ होगी तो इसका लाप पूरे परिवार को होगा परिवार समर्थ होगा तो हर्याना समर्थ होगा बेश समर्थ होगा साथियों भाजपा की सरकार राष्ट को सर्वो परिरख भी है नेशन फरस्ट भाजपा की सरकार गरीबों की सेवा के लिए प्रतिबद्ध है केंद्र हो यहां पर हर्याना इन दस सावों में भाजपा की सरकार पर ब्रश्टा चार का एक दाग नहीं लगा है केंद्र सरकार पर जैसे दाग नहीं लगा है बैसे ही हर्याना सरकार दस साल चलाई हमने ब्रश्टा चार का कोई दाग नहीं है हमने सिर्फ और सिर्फ समर पर भाव से जनता के विकास के लिए काम किया है और मैं इसके लिए हर्याना के मुख्यमंत्री बाई नाइप सैनी जी और पुर्व मुख्यमंत्री सिमान मनोहरलाज जी की भरपूर तारिफ करता हूँ उन्होंने हर्याना के विकास के लिए बहुत मैंनत किये हैं साथियों जब जनता ऐसे काम को पुत्साइट करती हैं नेक नियत और अच्छी निती को सराती है तब काम करने की उर्जा भी दोगुनी होती है हर्याना ने भाजपा सरकार को पुत्साइट किया है जम्मु कश्वीर ने भी भाजपा को पुत्साइट किया है यह अशिरवात हमें और भी अतिक महनत कर लिए प्रेडित करते हैं और मैं इसके लिए जम्मु कश्वीर और हर्याना की जनता को भी फिर एक बार रजपा इससे बहुत-बहुत साधुवाद करता हूँ आज के जनादेश से भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का संकल्प और मजबूत हुआ है इस जनादेश ने भारत को दुनिया की स्कील कैपिटल बनाने के संकल्प को भी मजबूती दी है आपने हर उस प्रण हर उस पेना को सतक्त किया है जिसका मकसद करोडों लोगों को गरीबी से बहार निकालना है ये जनादेश भारत को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए कठीन से कठीन फैसले लेने के लिए भी नया होसला देगा मैं आप सभी को पूरे देश को फिर ये भरोसा देता हूं कि आने वाले पांच साल और तेज़ विकास के होंगे हर याना विक्सित होगा जम्मु कश्वीर विक्सित होगा भारत विक्सित होगा और ये हम करके दिखाएंगे मैं एक बार फिर हर्याना और जम्मु कश्वीर की जनता का अभार वेक्त करता हूँ आप सब कार्य करताओं का जितना अभिनंदन करूतना कम है देख के कौने कौने में आज भारतिये जनता पार्टी जो कुछ भी है हर संगर्ष को पार करते हुए भारतिये जनता पार्टी नी जनता के दिलों में जो जगा बनी है उसके मूल में भाजपा के कार करता है भाजपा के कार करताओं का परिश्रम है भाजपा के कार करताओं के त्याग तपस्या है और इसलिए विजए के उस उस्थों में मुझे बार-बार मेरे कायर करताओं की याद आना बहुत स्वाभावी कहें उनके प्रती अहोभाव वेक्त करना मेरा स्वाभावी मन करता है और इसलिए टीम स्पिरिट के साथ कंदे से कंदा मिलाकर कदम से कदम मिलाकर लख्षकी और बढ़ते जाने वाले भारतिये जनता पार्टी कार करता न रखने वाले हैं न ठकने वाले हैं और जुकने का तो सवाली नहीं होता है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं अभिनंदन करता हूं देश वाचियों को भी मैं उनके आशिरवाद के लिए प्रणाम करता हूं मेरे साथ बोलिए भारत माता की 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 बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद